हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं क्लास टेंथ। आज का सब्जेक्ट है हिंदी। आज जो है हिंदी का Subjective Question है और इसका आंसर आपको जिस प्रकार से मिल सके, चाहे वह गेस से हो, किताब से हो या मॉडल पेपर से हो, जैसे भी है, आप इसका आंसर खोज करके इसको याद कर लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाला है। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें क्वेश्चन को। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, कवि स्वदेशी कविता में समाज के किस वर्ग की आलोचना करता है और क्यों? कवि स्वदेशी कविता में समाज के किस वर्ग की आलोचना करता है और क्यों? दूसरा क्वेश्चन है, प्रेम आयानी श्री राधिका, प्रेम आयानी श्री राधिका कविता में माली मालिन किन्हें और क्यों कहा है? प्रेम आयानी श्री राधिका कविता में माली मालिन किन्हें और क्यों कहा है? तीसरा क्वेश्चन है, मेरे बिना तुम प्रभु, मेरे बिना तुम प्रभु कविता के आधार पर भक्त और भगवान के बीच के संबंध पर प्रकाश डालिए। मेरे बिना तुम प्रभु कविता के आधार पर भगवान, भक्त और भगवान के बीच के संबंध पर प्रकाश डालिए। चौथा क्वेश्चन है, कवि किस तरह के बंगाल में एक दिन लौट कर आने की बात करता है? कवि किस तरह के बंगाल में एक दिन लौट कर आने की बात करता है? छठा क्वेश्चन का क नंबर है, कवि को वृक्ष बूढ़ा चौकीदार क्यों लगता था? कवि को वृक्ष बूढ़ा चौकीदार क्यों लगता था? ख नंबर का क्वेश्चन है, हिरोशिमा में मनुष्य की साक्षी के रूप में क्या है? हिरोशिमा में मनुष्य की साक्षी के रूप में क्या है? ग नंबर का क्वेश्चन है, कवि की दृष्टि में समय के रथ का घर घर नाद क्या है, स्पष्ट कीजिए। कवि की दृष्टि में समय के रथ का घर घर नाद क्या है, स्पष्ट कीजिए। सातवां क्वेश्चन है, समस्त भूमंडल में सर्वविध संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण देश भारत है, लेखक ने ऐसा क्यों कहा है? समस्त भूमंडल में सर्वविध संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण देश भारत है, लेखक ने ऐसा क्यों कहा है?
आठवां क्वेश्चन है, विष के दांत कहानी का सारांश लिखें। विष के दांत कहानी का सारांश लिखें अथवा नागरी लिपि कब तक सार्वदेशिक लिपि थी? नागरी लिपि कब तक सार्वदेशिक लिपि थी? नौवां क्वेश्चन है, शिक्षा का ध्येय गांधी जी क्या मानते थे और क्यों? शिक्षा का ध्येय गांधी जी क्या मानते थे और क्यों? दसवां क्वेश्चन का क होगा, लखनऊ और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध है? लखनऊ और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध है? ख नंबर का क्वेश्चन, डुमराव की महत्ता किस कारण से है? डुमराव की महत्ता किस कारण से है? ग नंबर का क्वेश्चन, भारत माता कहाँ निवास करती है? भारत माता कहाँ निवास करती है? घ नंबर का क्वेश्चन है, धर्मों की दृष्टि से भारत का क्या महत्व है? धर्मों की दृष्टि से भारत का क्या महत्व है? ग्यारहवां क्वेश्चन है, इसका क नंबर होगा, लक्ष्मी के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालें। लक्ष्मी के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालें। ख नंबर है, मंगम्मा का अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर विवाद था? मंगम्मा को अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर विवाद था? ग नंबर है, पपाती कौन थी और वह शहर क्यों लाई गई थी? पपाती कौन थी और वह शहर क्यों लाई गई थी? दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।